हेलो एवरीवन, आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, म्यूज़िक का एग्ज़ाम आज ही है और इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना है, क्योंकि इसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब्जेक्टिव का लेकर आए हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स ने कमेंट किए थे कि सब्जेक्टिव का चाहिए। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्या कहता है कि संगीत क्या है, ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। संगीत सुर और ताल युक्त वह ललित कला है जिसमें गायन, वादन, नृत्य तनों का समन्वय होता है। यही कारण है कि इसे गीतवद्ध और नृत्य की त्रिवेणी कहा जाता है। इसे कला के माध्यम से कलाकार के मनोगत भाव, स्वर, लय एवं ताल के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। तो ये गुण है संगीत, ठीक है। तो हम लोग देख लिए कि संगीत क्या है, किसे कहते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें हम लोग सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव जो है दोनों करने वाले हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं क्या है कि नारद क्या है। नारद क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। तो नारद क्या है, ये कितने प्रकार का होता है, तो हम लोग यहाँ देख लेते हैं। ये उत्तर पहले देख लेते हैं नारद क्या है। तो संगीतो संगीत उपयोगी वह ध्वनि, संगीत उपयोगी के वह ध्वनि जो मधुर हो, नाद कहलाता है। संगीत का संगीत में नाद प्रदान होता है। यह मानव कंठ अथवा वाद्य यंत्रों से उत्पन्न होता है। यह संगीतकार के मानस में स्थित भाव की अभिव्यक्ति में सहायक होते हैं, ठीक है। तो नाद के कितने प्रकार होते हैं, दो प्रकार होते हैं, ठीक है, यानी आहत नाद और अनाहत नाद, ठीक है, दो प्रकार के होते हैं। तो आहत और अनाहत नाद हो जाता है। तो आहत नाद किसके कहेंगे, देख लेते हैं। घर्षण से उत्पन्न होने वाले नाद को आहत नाद कहलाता है, जिसकी उत्पत्ति आघात, रगड़ और किसी वस्तु के हवा भरने या निकलने से होती है, ठीक है। अब हम लोग अनाहत नाद देखेंगे। किसी बिना किसी आधार के उत्पन्न होने वाले नाद को आहत नाद कहलाता है, जिसका उपयोग योगियों की योग क्रिया होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग तीन देखेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन स्क्रीन पे आ चुकी है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो जो वीवीआई क्वेश्चन है वो मैं लेकर आया हूँ आप सभी के सामने। तो क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं कि जनक थाट क्या है, उदाहरण देकर बताइए। जनक थाट का एक ही दूसरा नाम है। राग उत्पन्न करने में सक्षम स्वर समूह ही थाट या जनक थाट की संज्ञा से अभिहित होता है। सप्तक के सप्त स्वरों के साथ पांच उपस्वरों में मेल ही थाट की उत्पत्ति होती है, ठीक है। तो हम लोग थाट के बारे में इस जो है पढ़ लिए। थाट के स्वरों का क्रमानुसार होना अपेक्षित, इसमें आरोह की आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसमें सात स्वरों अनिवार्य, सात स्वर जो है अनिवार्य है। ठीक है, सात स्वर, यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनता है। सात स्वर में जो है क्या बनता है, यानी थाट बनता है। ठीक है, तो राग को उत्पन्न करने की शक्ति अपेक्षित है। थाट में शुद्ध या विकृत दोनों ही स्वर हो सकते हैं। यथा भैरवी थाट के अंतर्गत रे ग म प धनी, तो भैरवी थाट से भैरवी राग की उत्पत्ति हुई है। तो इसको हम लोग पढ़ लिए। ठीक है, अब हम लोग अगला देखेंगे। तो अगला क्वेश्चन क्या कहलाता है यहाँ देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सितार में मीर एवं जमजमा क्या है? तो आंसर देख लेते हैं। सितार पर सात तार होते हैं। ये ऑप्शन जो है, ये यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन चुका। सितार में कितने? सात तार होते हैं। ठीक है, जिनमें प्रथम एवं प्रधान तार को बोल तार, बोल का तार, दूसरे और तीसरे को जोड़ी का तार, चौथे को पंचम का तार, तार पांचवें को लड़ज का तार तथा छठे एवं सातवें को चिकारी का तार कहते हैं। ठीक है, तो हम लोग जो है पढ़ लिए तार किसको कहेंगे। ठीक, उसके बाद अब आगे बढ़ेंगे। जब जोड़ी और लड़ज के तार को मिलाया जाएगा तब वह भीर कहलाएगा। ठीक है, तथा जब क्रमशः जोड़ी बोल तथा चिकारी के तार को द्रुत गति से बजाया जाएगा तब यह यहाँ बोल का तार बजाने का अर्थात जमजमा कहलाएगा, क्योंकि यहाँ जिस स्वर पर जमजमाया दिया गया है वह स्वर कोष्ठक में घिरा हुआ है, सा। ठीक है, ये कोष्ठक में घिरा हुआ है। तो अगर आप लोगों को समझ नहीं आते तो थोड़ा सा आप लोग अच्छी तरीके से देख लीजिए और आप लोग जो है सुन करके भी इसको याद रख सकते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर अगला हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला क्या कह रहा है कि अनुलोम एवं विलोम क्या होता है। अनुलोम एवं विलोम क्या होता है, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है, तो हम लोग आंसर देख लेते हैं। क्या है कि अनुलोम एवं विलोम भीर के दो प्रकार हैं। जब दो अवरोहित स्वरों के मध्य भीर दिया जाए तो वह अनुलोम भीर कहलाता है, तथा जब अवरोहित स्वरों के बीच भीर का प्रयोग किया जाए तब वह विलोम भीर कहलाता है। उदाहरणतः अनुलोम भीर सा म तथा विलोम भीर पामा होता है। ठीक है, तो हम लोग इसको समझ लिए। ठीक है, और आप लोग सुन करके इसको अच्छी तरीके से देखकर समझ सकते हैं। अब हम लोग अगला देख लेते हैं, अगला क्या कहता है। तो संगीत के रूप, संगीत के कितने रूप है तो देख लेते हैं। उत्तर में क्या है, संगीत एक कला है जिसके दो रूप, यानी संगीत जो है एक कला है जिसके दो रूप होते हैं, ठीक है, मान्य है। तो क्या क्या है देख लेते हैं, इसका आंसर दिया हुआ है कि क्रियात्मक वह जिसमें गाने बजाने और नाचने की क्रिया दिखाई जाती है वह क्रियात्मक संगीत कहलाता है। और शास्त्र, ठीक है, इसमें संगीत विषयों का अध्ययन किया जाता है। इसके दो भाग हैं, क्या है, क्रियात्मक शास्त्र और शुद्ध शास्त्र, ठीक है, इसको हम लोग पढ़ चुके। चलिए अब हम लोग अगला देखेंगे। चलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुके हैं। क्या है कि राग, राग क्या है, उत्तर में क्या है कि स्वरों तथा वर्णों की वह अनुमान रचना जिसे सुनकर आनंद की प्राप्ति हो, राग कहलाता है। राग से विभिन्न रसों की अनुभूति होती है, अतः इसी रसानुभूति से ही सुनने वाले का चित्त प्रसन्न वो आकर्षित होता है, ठीक है, इसको भी हम लोग देख लिए। अब हम लोग अगला क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कहलाता है देख लेते हैं। यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं लेकर आया हूँ, ठीक है। वादी और संवादी स्वर क्या होता है, तो हम लोग आंसर देख लेते हैं। वादी स्वर उसे कहते हैं जिसका प्रयोग किसी राग के प्रमुखता या प्रधानता प्राप्त करता है। यह तस्वीर किसी भी राग की पहचान का आधार बनता है। वादी स्वर को राग रूपी राज्य का राजा कहा जाता है, नहीं कहा गया है। यथा राग देश का वादी स्वर रे है, ठीक है, वादी स्वर क्या है, रे है। अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि संवादी स्वर किसको कहेंगे। संवादी स्वर का अनुपूरक होता है। जब किसी राग में वादी स्वर को छोड़कर किसी अन्य उपमुख्य स्वर होता है तब वादी संवादी स्वर कहलाता है। संवादी स्वर राग रूपी राज्य का मंत्री होता है। वादी स्वर से इसकी दूरी चार या पांच स्वरों की होती है। यथा राग देश का संवादी स्वर प है, ठीक है। इसका संवादी स्वर क्या था, यानी देश राग संवादी स्वर का क्या है, ये प जो है स्वर संवादी स्वर है, और इसका जो क्या हो जाएगा वादी स्वर, ये रे है, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम लोग अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन। चलिए तो आ चुकी है, क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लक्षण गीत क्या है, लक्षण गीत क्या है तो देख लेते हैं इसका आंसर। लक्षण गीत वे कहलाते हैं जिनमें राग के निर्देश के साथ साथ उसका पूरा लक्षण वर्णित हो, उसमें गायन समय थाट, वादी, वर्ज्य स्वर आदि का विविध उल्लेख किया जाता है। लक्षण गति के दो भाग होते हैं, ठीक है, लक्षण गति के दो भाग होते हैं, क्या क्या होते हैं, अस्थायी तथा अंतरा।
इसका गायन छोटा ख्याल अर्थात मध्य लय रचनाओं की तरह होता है। ध्रुवपाद शैली में लक्षण गति की कुछ रचनाएं उपलब्ध हुई है। ठीक है, तो हम लोग देख लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन, जो जो मैं वीवीआई है वो मैं लेकर आया हूं आप सभी के सामने, ताकि आप लोग देखकर सुनकर इसको आप लोग एग्जाम में अच्छी तरीके से लिख पाओ। ठीक है, राग के आवश्यक तत्व क्या है, तो आंसर देख लेते हैं। राग के आवश्यक तत्व अग-, अग्रांकित है। प्रत्येक रोग किसी न किसी थाट से उत्पन्न होना चाहिए, एक हो गया। दूसरा है प्रत्येक राग में रंजकता होनी चाहिए। तीसरा है प्रत्येक राग में कम से कम पाँच और अधिक से अधिक सात स्वर होने चाहिए। उसके बाद क्या है, किसी भी राग में मध्यम म और पंचम में प दोनों स्वर एक साथ ही वज्र होना चाहिए। ठीक है, अब हम लोग पांच का देखेंगे। क्या कहता है, किसी भी राग में सा स्वर कभी वर्जित नहीं होनी चाहिए।
अगर देख पाएंगे निम्नलिखित में से कौन सा राग प्रातःकालीन है, देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो यहाँ पे एक का क्या हो जाएगा, चार ऑप्शन में से राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर बी यानी भैरव, क्या होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तक। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या दिख रहा है, किस राग में सभी कोमल स्वर लगते हैं। ध्यान से ऑप्शन को देखिए, किस राग में सभी क्या बोलता है, किस राग में सभी कोमल स्वर लगते हैं, तो राइट ऑप्शन क्या होगा, दो का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर सी यानी विहाग, विहाग। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री करा, पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे। पंडित रविशंकर जो है कौन सा वाद्य बजाते थे, तो देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो राइट ऑप्शन क्या होगा, तीन का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा सी हो जाएगा। तीन का क्या होगा ऑप्शन नंबर सी यानी सितार। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या देख पाएंगे, राग भीम पलासी किस थाट के अंतर्गत आता है। राग भीम पलासी जो किस थाट के अंतर्गत आता है, ध्यान से देखिए ऑप्शन को, तो चार ऑप्शन में से राइट ऑप्शन की बात करें तो क्या होगा, फोर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर डी यानी काफ़ी, क्या होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव करा कि किस ताल में चौताल के बराबर मात्राएं होती है, किस ताल में चौताल के बराबर मात्राएं होती है, ध्यान से देखिए तो फाइव के क्या होगा, फाइव के ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं, यानी झपताल ऑप्शन नंबर सिक्स कराया कि किस थाट में ग और नी कोमल होते हैं, किस थाट में ग और नी कोमल होते हैं, ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सिक्स का राइट ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या ना काफ़ी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन कराया कि सप्तक के आरोही क्रम में म के बाद कौन सा स्वर आता है, देखिए ध्यान से ऑप्शन, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा, सेवन का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यानी प। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट कराया कि राग, राग बिलावल, राग बिलावल का गायन समय क्या है, राग बिलावल का गायन समय क्या है, देखिए ध्यान से ऑप्शन, तो क्वेश्चन नंबर एट का क्या होगा, और एट का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ना अपराह्न, क्या होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन कराया कि फैयाज खां किस शैली के गायक थे, फैयाज खां किस शैली के गायक थे, ध्यान से ऑप्शन को देखिए तो नाइन का क्या होगा, नाइन का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर ए यानी ध्रुपद शैली, क्या होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन करा कि शिव कुमार शर्मा क्या बजाते थे, शिव कुमार शर्मा क्या बजाते थे, ध्यान से देखिए ऑप्शन को, तो यहाँ पे क्या होगा दस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यानी सितार। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह करा कि स्वामी हरिदास का जन्म स्थान कहाँ था? स्वामी हरिदास का जन्म स्थान कहाँ था? ध्यान से देखिए ऑप्शन को, तो ग्यारह क्या होगा? ग्यारह का राइट ऑप्शन नंबर सी, ग्यारह नंबर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, यानी मथुरा जिला का राजपुर ग्राम। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर बारह का कि लता मंगेशकर क्या है? लता मंगेशकर जो क्या है, देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो बारह का क्या होगा? बारह का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी महान गायिका है। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर तेरह क्या देखिए ध्यान से क्या करा है कि बड़े गुलाम अली खां का जन्म कब और कहाँ हुआ था? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो तेरह का क्या होगा? तेरह का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तेरह का यहाँ पे क्या हो जाएगा? यहाँ पे ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी उन्नीस सौ एक लाहौर में। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह क्या करा, देखिए ध्यान से ऑप्शन करा है कि किस संगीत तक को भारत रत्न सम्मान से विभूषित किया गया है? देखिए ऑप्शन ध्यान से, तो चौदह का चार ऑप्शन में से राइट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा? बिस्मिल्लाह खां। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन करा है कि विष्णु दिगंबर बस विष्णु दिगंबर पद्धति में खाली का चिन्ह क्या है? देखिए ऑप्शन को ध्यान से, तो पंद्रह का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, यानी प्लस क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसके बाद अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सोलह के अगला देख पाएंगे, उस्ताद अलाउद्दीन की मृत्यु जो है कब हुई? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो ऑप्शन को ध्यान से देखने का यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या होगा? सोलह का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी छः सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है फैजा फैयाज खां का जन्म स्थान कहाँ है? फैयाज खां का जन्म स्थान कहाँ है? तो सत्रह का क्या होगा? ए हो जाएगा अठारह सौ छियासी। जन्म स्थान कहाँ अठारह सौ छियासी में हुआ था, जन्म कहाँ पे? तो आगरा में। चला आगे तो क्वेश्चन नंबर एटीन का उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म स्थान कहाँ है? तो इसका जन्म स्थान कहाँ है? तो एटीन का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? बिहार के भोजपुर जिले के डुमरू डुमराव में उन्नीस सौ आठ को। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर उन्नीस करा है कि प्रो लालजी श्रीवास्तव किस वाद्य के कलाकार थे? तो राइट ऑप्शन क्या होगा? उन्नीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी हो जाएगा, यानी तबला। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी तबला। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर बीस करा है कि अमीर खुसरो का जन्म जो है कब हुआ था? जन्म अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ था? तो राइट ऑप्शन क्या होगा? बीस का सी हो जाएगा, यानी बारह सौ तिरपन ईस्वी में। कब हुआ था? तो बारह सौ तिरपन। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस करा के तानसेन का बचपन का नाम क्या था? तानसेन का बचपन का नाम क्या था? ध्यान से ऑप्शन को देखिए, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा? राइट ऑप्शन बात करेंगे तो इक्कीस का क्या होगा? इक्कीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी तन्ना मिश्री। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इसके बाद बाईस करा अकबर के दरबार अकबर के दरबार के नौ रत्नों में इनमें से कौन जाने जाते थे? देखिए ऑप्शन को, तो बाईस का क्या होगा? बाईस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यानी तानसेन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस करा है कि गुरुदेव श्री टी एन पट क्या कहते हैं पटनायक क्यों जाने जाते थे? देखिए ऑप्शन को जाने जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? तेईस का ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होता है यहाँ पे, यानी वायलिन वादन वादन के लिए। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर चौबीस करा कि भातखंडे संगीत शास्त्र किन की रचना है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा? चौबीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौबीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे मेरे ख्याल से ए हो जाना चाहिए, पंडित विष्णु नारायण। चौबीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर पच्चीस करा है कि किस कलाकार को संगीत सम्राट की उपाधि प्राप्त है? ऑप्शन को देखिए ध्यान से, पच्चीस का क्या होगा? पच्चीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी हबीबुद्दीन क्या कहते हैं हबीबुद्दीन खां। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस कह रहा है, देखिए ध्यान से कह रहा है कि अहमद क्या कहते हैं, अहमद जान थिरकुबा क्या बजाते थे? तो देखिए ऑप्शन को, तो छब्बीस का क्या होगा, छब्बीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए होगा तबला। इसलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस करा स्वामी हरिदास संगीत सम्मेलन कहाँ हुआ होता है? ऑप्शन क्या होगा सत्ताईस का, सत्ताईस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी मुंबई। आगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस करा है कवि विद्यापति कहाँ के थे? कवि विद्यापति जो है कहाँ के थे? तो अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए हो जाएगा नहीं बिहार के। कहाँ के थे? तो बिहार के। चला क्वेश्चन नंबर उनतीस करा पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम बताएं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा उनतीस का, उनतीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तीस करा है पंडित कांडे जी महाराज कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो तीस का क्या हो जाएगा, तीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर ए यानी तबला। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर इकतीस करा है कि अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन की बात करें तो इकतीस का क्या होगा, इकतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा ए हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर ए यानी फतेहपुर सीकरी। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस करा है चतुर्दंडित प्रकाशित की रचना कब की गई? तो ऑप्शन को देखिए, तो बत्तीस का राइट ऑप्शन क्या होगा, बत्तीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर बी यानी सोलह सौ साठ ईस्वी में। क्या होगा सोलह सौ साठ में। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस करा किस राग में रे एवं घ कोमल लगते हैं? ऑप्शन को देखिए ध्यान से, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा चौंतीस का सॉरी तैंतीस का, तैंतीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर सी यानी भैरव। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस करा के ताल में दो चिन्ह का क्या मतलब है? ताल में दो चिन्ह का क्या क्या मतलब है? चौंतीस का देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो राइट ऑप्शन क्या होगा चौंतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यानी दूसरी ताल। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर पैंतीस करा कि गंधर्व महाविद्यालय कहाँ है? गंधर्व महाविद्यालय कहाँ है? ऑप्शन को देखिए, तो पैंतीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यानी लाहौर में हुआ। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर छत्तीस करा प्राचीन काल में गायक के कितने प्रकार थे? प्राचीन काल में गायक के कितने प्रकार थे? छत्तीस क्या ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यानी पंद्रह। क्या होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सैंतीस करा कि चंचल प्रा, प्राकृतिक की गायन शैली कौन है? ऑप्शन को देखिए, तो सैंतीस का क्या हो जाएगा, सैंतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क्या होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर सी यानी ठुमरी। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर अड़तीस का देख पा रहा हूँ क्या करा है कि सहतार नाम किनका दिया, सहतार नाम किनका दिया हुआ है? तो यहाँ पे देखिए अड़तीस का क्या होगा, अड़तीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर अड़तीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यानी अमीर खुसरो का। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन उनचालीस करा है कि ध्रुपद को किस घराने का गायक गायन कहा जाता था? तो ऑप्शन क्या होगा उनचालीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा, उनचालीस का right option option number B हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यानी आगरा घराने का। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर चालीस क्या करा, देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर चालीस करा कि गीत गीत से जुड़ा हुआ सरगम है, गीत से जुड़ा हुआ सरगम है, क्या होगा? चार ऑप्शन में से राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो क्या होगा चालीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे चालीस का सी हो जाएगा यानी गत। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर इकचालीस कराएगा थाट में कितने स्वर होना अनिवार्य है? थाट में कितने स्वर होना अनिवार्य है? तो इकचालीस का क्या हो जाएगा, इकचालीस का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो इकचालीस का right option option number C हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर सी यानी तीन। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस का है कि संगीत मासिक पत्रिका का प्रकाश किस नगर से होता है? संगीत मासिक पत्रिका का प्रकाश किस नगर से होता है? चार ऑप्शन देख पा रहे होंगे तो बयालीस का क्या हो जाएगा? बयालीस का right option option number D हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग जो है बयालीस क्वेश्चन को कंप्लीट कवर कर चुके हैं और हम लोग एक और एक मॉडल सेट को हम लोग देख लेते हैं, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इस तरह के बहुत सारे मॉडल सेट है तो मतलब तीन चार है, अगर लोग सभी को अगर पढ़ लेते तो एग्जाम में आपके काफ़ी काफ़ी अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, बिना आपको तैयारी नहीं भी किए हैं तो अगर आप लोग चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उसको भी कवर कर दूंगा। यहाँ पे हम लोग दो कवर करने वाले हैं। चलिए आगे नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगला देखिए क्या कहता है कि ध्रुपद गायकी के साथ कौन सा ताल बजाता है? देखिए ऑप्शन को ध्यान से, तो यहाँ पे एक का क्या होगा, एक का right option option number D हो जाएगा, यानी चार ताल। क्या होगा? चार ताल। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा करा है कि किस ताल में दस मात्राएं होती है? तो ऑप्शन को देखिए ध्यान से, तो राइट ऑप्शन क्या होगा? दो का दो का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यानी झपताल। चला गया तो क्वेश्चन नंबर थ्री करा, निम्नांकित किस राग में कोमल रे प्रयुक्त होता है? तो देखिए ध्यान से ऑप्शन को तीन का क्या होगा? तीन का राइट ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? भैरव। चलिए क्वेश्चन नंबर चार करा, राग केदार का वादी स्वर क्या है? राग केदार का वादी स्वर क्या है? तो चार क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नहीं मौ। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या, राग विहाग का संवादी स्वर क्या है? तो राग विहाग का संवादी स्वर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा नी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स करा कि झपताल में खाली किस मात्रा पर होती है? झपताल में खाली किस मात्रा पर होती है? तो छः का क्या होगा? छः का right option option number C हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यानी छः। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सेवन करा है कि राग भीम पलासी का वादी संवादी क्या है? राग भीम पलासी का वादी संवादी क्या है? देखिए ऑप्शन को ध्यान से, तो सात का क्या होगा? सात का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी वादी म और संवादी सौ। चला आगे क्वेश्चन नंबर एट करा है कि चौताल में कितने विभाग होते हैं? चौताल में कितने विभाग होते हैं? तो राइट ऑप्शन क्या होगा? आठ का आठ का राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी छः। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन करा है, देख पाएंगे अमीर खुसरो क्यों जाने जाते थे? अमीर खुसरो जो है क्यों जाने जाते थे? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो नौ का क्या हो जाएगा? नौ का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कंठ संगीत के लिए। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर दस का उस्ताद अलाउद्दीन खां क्या बजाते थे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से क्या होगा? दस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या होगा? यानी सरोद। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ग्यारह का है कि राग राग बाग क्या कहते हैं, राग बागेश्वरी का गायन समय क्या था? ऑप्शन को देखिए ध्यान से, तो इक्कीस का क्या होगा? इक्कीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सॉरी ग्यारह का ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी रात्रि का दूसरा पहर। आगे होता है क्वेश्चन नंबर बारह का है कि राग विहाग का उचित समय क्या होता है? क्या है राग विहाग का उचित समय क्या है? राग विहाग का उचित समय हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी रात्रि का प्रथम पहर। तो क्वेश्चन नंबर तेरह करा के संगीत रत्नाकर के लेखक कौन है? संगीत रत्नाकर के लेखक कौन है? तो तेरह का क्या होगा? तेरह का ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी क्या कहते हैं सरंग देव। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह का देख पा रहे अभी क्या कहते हैं अभिनव राग मंजरी के लेखक कौन थे? देखिए ध्यान से ऑप्शन चौदह क्या होगा? चौदह का राइट ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पंडित क्या कहते हैं भात खांडे। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है कि भात खांडे का जन्म कब हुआ था? देखिए ध्यान से ऑप्शन पंद्रह क्या होगा? पंद्रह का राइट ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यानी दस अगस्त उन्नीस अठारह सौ साठ को। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर उसके बाद सोलह करा कि मुश्ताक अली खां क्या बताते थे? मुश्ताक अली खां क्या बताते थे? सोलह क्या होगा? सोलह का राइट ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा शहनाई। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन करा है कि बेगम बेगम परवीन सुल्तान सुल्ताना किस गायक के पर, गायक के लिए प्रसिद्ध है? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो सत्रह क्या होगा? सत्रह का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी शास्त्रीय गायन। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर एटीन कह रहा है कि अलाउद्दीन के पिता का क्या नाम था? अलाउद्दीन के पिता का क्या नाम था? तो क्वेश्चन नंबर एटीन के क्या होगा? एटीन का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या होगा? यानी साधु खां। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उसके उनतीस उन्नीस का है, देख पाएंगे फिल्म दो आंखें बारह हाथ में किस कलाकार ने तबला बजाया? देख पा रहे हैं ऑप्शन चार ऑप्शन, फिल्म दो आंखें बारह हाथ में जो है कलाकार का नाम क्या है तबला बजाने वाला का? तो राइट ऑप्शन क्या होगा? उन्नीस का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यानी सामता प्रसाद, पंडित सामता प्रसाद। क्वेश्चन नंबर बीस करा उस्ताद बड़े गुलाम अली खां थे, यानी क्या थे वो? तो देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो बीस का क्या होगा? बीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी एक तबला वादक था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस करा देख पा रहे किस ताल में दस मात्राएं होती है? किस ताल में दस मात्राएं होती है? देखिए ध्यान से ऑप्शन इक्कीस का क्या होगा? इक्कीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कहरवा। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस करा है कि ताल लिपि में चिन्ह ओ से क्या सूचित किया जाता है? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो बाईस का क्या हो जाएगा? बाईस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या होगा? यानी खाली। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तेईस का है किस राग में गौनी एवं बाकी शुद्ध स्वर लगते हैं? देखिए ध्यान से तेईस का क्या होगा? तेईस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, यानी काफ़ी। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस करा है कि मुख्य मुख्य लायक मुख्य लयकारियाँ कितने प्रकार की होती है? देखिए हमसे मुख्य लयकारियाँ कितने प्रकार की होती है? तो चौबीस का क्या हो जाएगा? चौबीस का option option number option number A हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यानी दो। चलिए क्वेश्चन पच्चीस करा कि विलंबित ख्याल के साथ बजे बजने वाले बजने वाली ताल का नाम बताएं। विलंबित ख्याल के साथ बजने वाली ताल का नाम क्या है? देखिए ऑप्शन को, तो पच्चीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी दीप चंदी ताल। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर छब्बीस करा कि दादरा गायक के समय दादरा गायन के समय साथ किस ताल का प्रयोग किया जाता है? मैं काफ़ी स्पीड में आप लोग को बोलता हूँ तो क्वेश्चन बहुत सारा है। तो छब्बीस का क्या हो जाएगा? छब्बीस का option option number B A हो जाएगा। छब्बीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यानी दादरा। चलिए क्वेश्चन सत्ताईस का देखिए ध्यान से करा है क्या कि झपताल में झपताल के कितने विभाग होते हैं? सत्ताईस का क्या हो जाएगा? सत्ताईस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी चार। आगे होते क्वेश्चन में अट्ठाईस करा कि ध्रुपद गायक गायन के साथ किस वाद्य के द्वारा संगीत की जाती है? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो अट्ठाईस का क्या हो जाएगा? अट्ठाईस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी सितार। से क्वेश्चन नंबर उनतीस का कि भारत की मुख्य संगीत पद्धति कितनी है? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो उनतीस का क्या हो जाएगा? उनतीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या होगा? दो। क्वेश्चन नंबर तीस करा है इनमें जर्मनी जर्मनी क्या है? इनमें जर्मनी सॉरी इनमें जर्मनी पर है, इनमें मार्जनी क्या है? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? तीस का right option option number C हो जाएगा, यानी श्रुति। इनमें मार्जनी क्या है? तो श्रुति। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतीस का है कि राग उत्पन्न करने में सक्षम स्वर समूह को क्या कहते हैं? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो इकतीस का क्या हो जाएगा? इकतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी थर्ड। क्वेश्चन बत्तीस का है कि सिलवारा ताल में कितनी मात्राएं हैं? सिलवा सॉरी तिलवारा ताल में कितनी मात्राएं हैं? तो तिलवारा ताल में जो मात्राएं हैं वो कितनी है? वो हो जाएगा सोलह, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस करा कि संगीत में कुल कितने स्वर होते हैं? तो देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो तैंतीस का क्या हो जाएगा? तैंतीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यानी बारह। चलो क्वेश्चन नंबर चौंतीस करा है कि किस ताल में सोलह मात्राएं हैं? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, चौंतीस का क्या होगा? सो चौंतीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी तीन ताल। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर पैंतीस करा थाट में कितने स्वर लिए जाते हैं? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो पैंतीस का क्या हो जाएगा? पैंतीस का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा यानी सात। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर छत्तीस करा कि तबला के कुल कितने बोल होते हैं? देखिए ध्यान से ऑप्शन तो छत्तीस का क्या हो जाएगा? छत्तीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी दस। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस का कि जल तरंग के प्याले किस वस्तु के होते हैं? देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो सैंतीस का क्या हो जाएगा? सैंतीस का राइट ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, यानी चीनी मिट्टी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थर्टी एट करा कि राग कल्याण का गायन समय है। राग कल्याण गायन समय क्या है? तो देखिए अड़तीस का क्या हो जाएगा? अड़तीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, रात्रि का प्रथम पहर। आगे क्वेश्चन नंबर उनचालीस का देख पाएंगे, एक ताल में कुल कितनी तालियां होती है? तो एक ताल में कुल कितनी तालियां होती है? इसका हो जाएगा right option option number C हो जाएगा, यानी चार। एक ताल में कितनी तालियां होती है? चार। चले आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर चालीस क्या कर, देखिए चालीस में क्या करा कि राग कोम राग राग कामोद किस थाट से उत्पन्न होती है? तो क्या हो जाएगा? चालीस का राइट ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कल्याण थाट। आगे क्वेश्चन नंबर इकतालीस करा कि राग विहाग की जाति क्या है? देखिए ध्यान से ऑप्शन, तो इकतालीस का क्या हो जाएगा? इकतालीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी औड़व संपूर्ण। क्वेश्चन नंबर बयालीस का देखिए कह रहा है कि भैरव राग की उत्पत्ति किस थाट से हुई है? तो बयालीस का क्या हो जाएगा? बयालीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी भैरव। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पे हम लोग
ताल में कितनी ताली का प्रयोग होता है, तिलवार ताल में कितनी ताली का प्रयोग होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी तीन, राइट आंसर बी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर दूसरा कह रहा है, स्क्रीन पे है, तिलवाड़ा ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है, तिलवाड़ा ताली में कितनी खाली का प्रयोग होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है, ए नंबर यानी एक राइट आंसर हो जाएगा, यानी A number right answer. Question number दो इस, तीन स्क्रीन पे कह रहा है, क्या कह रहा है कि सूल ताल में कितनी ताली का उपयोग होता है, प्रयोग होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी सी नंबर राइट आंसर यानी तीन, राइट आंसर तीन हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर इसका जो है पार्ट वन जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस स्क्रीन पे क्या कह रहा है, देख पा रहे आप लोग, क्या है, तीन ताल सूल ताल में कितनी ताली का प्रयोग होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, बी राइट आंसर दो हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है स्क्रीन पे, चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है, चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर यानी दो। अब क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, चार ताल में कितनी ताली का प्रयोग होता है, यहाँ पर था खाली, यहाँ यहाँ है ताली, तो ताली का कितना प्रयोग होता है, तो राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, तैंतीस नंबर का डी नंबर यानी चार, राइट आंसर चार हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर अगला यानी चौंतीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पे है, रूपक ताल में कितनी ताली का प्रयोग होता है, रूपक ताल में कितनी ताली का प्रयोग होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या होगा, चौंतीस नंबर का सी नंबर यानी तीन ताली का प्रयोग होता है, तीन ताली का प्रयोग होता है। अब क्वेश्चन नंबर अगला है यानी रूपक ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है, यहाँ पर था ताली और यहाँ था खाली, तो खाली का कितना प्रयोग होता है, तो राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी ए, यानी एक खाली का प्रयोग होता है। और रूपक ताल में कितनी ताली का प्रयोग, तो यहाँ पर तीन और खाली का प्रयोग तो एक, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, श्रुतियाँ कितनी है, श्रुतियाँ कितनी होती है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या होगा, छत्तीस नंबर का डी नंबर राइट आंसर यहाँ यानी बाईस हो जाएगा, बाईस राइट आंसर डी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर अगला देख पा रहे आप लोग क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा वाद्य यंत्र विदेश विदेशी माना गया है, वाद्य यंत्र विदेशी माना गया है। यहाँ पर देखिए किसको विदेशी यंत्र माना गया, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाए, सैंतीस नंबर का सी नंबर राइट आंसर वायलिन को जो है विदेशी यात्रा माना गया है, सॉरी विदेशी वाद्य यंत्र माना गया है। अब क्वेश्चन नंबर अड़तीस स्क्रीन पे है, देख पाएंगे आप लोग, तबला किस शब्द का मतलब भाषा का शब्द है, तबला किस शब्द का भाषा है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी तबला जो है बी नंबर राइट आंसर नहीं फारसी भाषा है, तबला फारसी भाषा है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस कह रहा है कि तबला का आविष्कार किसने किया, तबला का आविष्कार किसने किया, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी ए नंबर राइट आंसर यानी अमीर खुसरो ने किया था, अमीर खुसरो ने तबला का आविष्कार किया था। क्वेश्चन नंबर चालीस स्क्रीन पे है, देख पाएंगे आप लोग, डग्गा किसको कहते हैं, डग्गा किसको कहते हैं, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाए, चालीस नंबर का डी नंबर यानी बायां तबला को डग्गा कहा जाता है, डग्गा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं होने हैं। अब क्वेश्चन नंबर अगला हम लोग इकतालीस नंबर देखेंगे तो स्किप कर लेते हैं, तो चलिए स्किप हम लोग कर लिए और आ चुका है इकतालीस नंबर क्वेश्चन। तो क्या है स्क्रीन पे, इनमें से कौन विदेशी वाद्य यंत्र है, तो कौन सा विदेशी वाद्य यंत्र है, तो वहाँ पर हम लोग अलग अलग ऑप्शन था, यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन है। तो इसका राइट आंसर की बात करें तो गिटार जो है ये ये विदेशी वाद्य यंत्र है, गिटार, ठीक है। वहाँ पर हम लोग अगला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन था, ठीक है, तो वहाँ पर अलग था। क्वेश्चन नंबर वायलिन का उद्गम स्थान कहाँ है, उद्गम स्थान यानी कहाँ से ये बना, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या जाएगा, ए नंबर यानी भारत में वायलिन बना था, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर अगला यानी तैंतालीस नंबर, संगीत की चर्चा किस भेद में हुई थी, संगीत की चर्चा किस भेद में हुई थी, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर सामवेद से हुई थी, सामवेद से। दोस्तों बस आपको इस वीडियो को देखने हैं और कल जाके एग्जाम देने हैं, आपको सारा क्वेश्चन इसी में से मिल जाएगा, लड़ जाएगा। तानपुरा में कितने तार होते हैं, तानपुरा में कितने तार होते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी चौवालीस नंबर का सी नंबर राइट आंसर चार, ठीक है, चार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस स्क्रीन पे है, देख पाएंगे आप लोग, इनमें से किस राग में तीव्र माध्यम लगता है, तीव्र माध्यम लगता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या पैंतालीस नंबर का ए नंबर राइट आंसर यानी यमन, यमन में तीव्र माध्यम लगता है। अब क्वेश्चन नंबर अगला छियालीस नंबर देख पा रहे आप लोग, क्या क्या कहता है, किसी भी थाट में कितने स्वरों का होना अनिवार्य है, किसी भी थाट में कितने स्वरों का होना अनिवार्य है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या छियालीस नंबर का यानी सी नंबर राइट आंसर सात थाट अनिवार्य है। अब क्वेश्चन नंबर अगला देख पाएंगे आप लोग, क्या कहरवा ताल में कितनी मात्राओं का होता है, कहरवा ताल जो है कितनी मात्रा का होता है, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, ये सैंतालीस नंबर का right answer B, right answer B हो जाएगा, आठ प्रकार का होता है। अब क्वेश्चन नंबर अगला देख पाएंगे आप लोग, क्या कह रहा है कि पंडित बच्चा मिश्रा क्या बजाते हैं, पंडित बच्चा मिश्रा क्या बजाते थे, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है अड़तालीस नंबर का डी यानी जल तरंग बजाते थे, जल तरंग, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे उनपचास नंबर है, अमीर खुसरू क्यों जाने जाते हैं? अमीर खुसरू क्यों जाने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी उनसाठ नंबर का डी सी नंबर यानी बी नंबर का कंठ संगीत के लिए, कंठ संगीत के लिए जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे है, देख पा रहे हैं आप लोग क्या कहता है कि फूक का वाद्य यंत्र इनमें से कौन है? फूक का वाद्य यंत्र इनमें से कौन है? तो इसका राइट आंसर की बात करें सी हो जाएगा, यानी बांसुरी, सी राइट आंसर बांसुरी हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पा रहे हैं आप लोग क्या कहता है कि विलायत खां क्या बजाते थे? विलायत खां क्या बजाते थे? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी ये राइट आंसर सितार बजाते थे, सितारा बजाया करते थे। अब क्वेश्चन नंबर बावन देख पा रहे होंगे आप लोग क्या है, पन्ना लाल घोष क्या बजाते थे? पन्ना लाल घोष क्या बजाते थे? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, डी नंबर यानी बांसुरी बजाते थे, बांसुरी बजाया करते थे। अब क्वेश्चन नंबर अगला देख पा रहे होंगे आप लोग क्या कहता है कि तिरपन number Gurudev Shri T N Patnaik क्यों जाने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, ए नंबर राइट आंसर यानी वायलिन वादन के लिए, वायलिन वादन के लिए श्री गुरु श्री टी एन पटनायक जाने जाते थे। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर चौवन को देखेंगे हम लोग। चौवन क्या कह रहा है स्क्रीन पे देख पाएंगे आप लोग, इनमें से कोमल स्वर का चिन्ह कौन सा है? इनमें से कोमल स्वर का चिन्ह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो चौवन नंबर का ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, <coughs> यानी स्वर के नीचे वन होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पचपन कह रहा है इनमें से तीव्र स्वर का चिन्ह कौन सा है? इनमें से तीव्र स्वर का चिन्ह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, नहीं पचपन नंबर का बी नंबर राइट आंसर यानी स्वर के ऊपर, स्वर के ऊपर राइट आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पाएंगे, स्वरों के ऊपर बिंदु का प्रयोग किसमें होता है? स्वरों के ऊपर बिंदु का प्रयोग किसमें होता है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, छप्पन नंबर का राइट आंसर ए नंबर यानी तार सप्तक में होता है, तार सप्तक में। ठीक है, इसको बस रटना है आप लोगों को। ठीक है, क्वेश्चन को देख देख करके देख लेना है ताकि एग्जाम में अगर आए तो आसानी से आप इसको टिक कर सकते हैं। शब्दों को बढ़ाने वाला चिन्ह कौन सा है? शब्दों को बढ़ाने वाला चिन्ह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, डी राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, इस तरह वाला चिन्ह, इस तरह वाला चिन्ह जो है ये शब्दों को बढ़ाने वाला होता है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन कह रहा है इनमें से समताल का चिन्ह कौन सा है? समताल का चिन्ह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, ए नंबर राइट आंसर यानी ये जो एक्स के तरह जो है ये समताल का चिन्ह है। ठीक है, समताल का चिन्ह है। क्वेश्चन नंबर उनपचास देख पा रहे इनमें से खाली का चिन्ह कौन सा है? खाली का चिन्ह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी डी राइट आंसर, खाली का चिन्ह ये जीरो अगर जहां रहेगा तो ये खाली का चिन्ह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर साठ है, इनमें से विभाग का चिन्ह कौन सा है? विभाग का चिन्ह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, यानी साठ नंबर का बी। बस इसी को आपको रटना है, इसी को देखना है और यही आपको पूछ दिया जाएगा। ठीक है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कौन सा क्वेश्चन आएगा, बस ये सब आता है। ध्रुपद में कितनी वाणियाँ हैं? ध्रुपद में कितनी वाणियाँ हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, ए नंबर क्या हो जाएगा, नहीं बी नंबर राइट आंसर चार। ठीक है, चार राइट आंसर हो जाएगा।
तो साठ नंबर का मैंने ये शायद बताया था, तो ये साठ नंबर का जो है डी राइट आंसर होगा, साठ नंबर का डी राइट आंसर। ओके, अब क्वेश्चन नंबर इकसठ को देख लीजिए। इकसठ क्या कहता है कि ख्याल गायन शैली कितने प्रकार के होते हैं? ख्याल गायन शैली कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाए, ए नंबर राइट आंसर, यानी दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। अब क्वेश्चन नंबर अगला देख पा रहे आप लोग क्या है, क्या है, इनमें से पढ़ाते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पर जो है गाड़ी जाना आना करता है, इसलिए मैं अभी जो हूँ ये स्कूल में है तो थोड़ा सा गाड़ी उड़ी जाना आना करता है, तो हॉर्न बजती कोई दिक्कत नहीं। पढ़ते जाइए आप लोग, आप लोगों को कुछ भी अवॉइड करना है और पढ़ना है खाली। तो तिरसठ इनमें से प्रातः कालीन राग कौन सा है? प्राचीन प्रातः कालीन राग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तिरसठ नंबर का A number right answer Bhairav, right answer Bhairav हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पाएंगे, देश राग के आरोह में कौन सा स्वर प्रयुक्त नहीं होता है? कौन सा स्वर प्रयुक्त नहीं होता है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, चौंसठ नंबर का ए नंबर राइट आंसर आरोह में गध, आरोह में गध यानी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ को देखेंगे, इनमें से संपूर्ण जाति का राग कौन सा है? इनमें से संपूर्ण जाति का राग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, A number right answer Yaman right answer हो जाएगा, यमन। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पा रहे आप लोग क्या कह रहा है, <coughs> तानसेन का किस गायन शैली को लोकप्रिय बनाया? तानसेन ने किस गायन शैली का लोकप्रिय बनाया गया? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, नहीं छियासठ नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी ध्रुपद राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पा रहे आप लोग क्या कह रहा है कि इनमें से तानसेन के गुरु कौन थे? तानसेन के गुरु कौन थे? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या सड़सठ नंबर का यानी सी स्वामी हरिदास राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखेंगे अड़सठ, अड़सठ क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, <coughs> अकबर के नौ रत्नों में इनमें से कौन से हैं? <coughs> तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, बी नंबर यानी तानसेन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे है, देख पा रहे हैं रविंद्र ठाकुर का जन्म कहाँ हुआ था? रविंद्र ठाकुर का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर की बात करें ए नंबर यानी बंगाल में हुआ था। चलिए अब क्वेश्चन नंबर अगला हम लोग देखेंगे, अगला क्या कह रहा है, सत्तर नंबर, थोड़ा सा अच्छी तरीके से आंसर को दिखा देता हूँ। पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर और पंडित विष्णु नारायण भातखंडे क्या दिया? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या सत्तर नंबर का सी राइट आंसर, सत्तर नंबर का सी हो जाएगा, स्वरलिपि पद्धति, स्वरलिपि पद्धति राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर क्या करें, इनमें से प्रसिद्ध ठुमरी गायक कौन है? इनमें से प्रसिद्ध ठुमरी गायक कौन है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, C number right answer Faiyaz Khan right answer हो जाएगा, फैयाज खां।
क्वेश्चन नंबर बहत्तर, क्वेश्चन नंबर बहत्तर क्या करा है? गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना किनके द्वारा हुई? गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा हुई? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है? डी नंबर, यानी पंडित विष्णु दिगंबर पुल, पंडित विष्णु दिगंबर पुल। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे है, देख पा रहे पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर किस लिए जाने जाते हैं? पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर किस लिए जाने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? यानी सी नंबर राइट आंसर, संगीत प्रचारक के रूप, संगीत प्रचारक के रूप में। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पाएंगे आप लोग, बात चौहत्तर नंबर है, भीम पलासी गाने का उचित समय कब है? भीम पलासी गाने का उचित समय कब है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? चौहत्तर नंबर का सी नंबर राइट आंसर, यानी दोपहर, दोपहर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर स्क्रीन पे देख पा रहे निम्नलिखित में से कौन ख्याल गायक है थे? निम्नलिखित में से कौन ख्याल गायक थे? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? पचहत्तर नंबर का सी नंबर राइट आंसर, यानी पंडित ओंकारनाथ ठाकुर, पंडित ओंकारनाथ ठाकुर हो जाएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, क्या कह रहा है छिहत्तर नंबर, आरोह और अवरोह में जब सातों स्वर लगते हैं उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? छत्तीस, छिहत्तर नंबर का right answer C right answer हो जाएगा, यानी संपूर्ण, संपूर्ण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर, हिंदुस्तानी संगीत में थाट कितने हैं? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है? सतहत्तर नंबर का सी नंबर राइट आंसर, यानी बारह थाट होते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे है अठहत्तर नंबर, देश राग कब गाया जाता है? देश राग कब गाया जाता है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? यानी right answer C, right answer C हो जाएगा, रात्रिकाल, रात्रिकाल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देख पाएंगे आप लोग दोस्तों, आप लोग कमेंट कीजिए कि और इससे ज़्यादा क्वेश्चन चाहिए तो मैं आप लोग के लिए लेकर आऊँगा। <coughs> कवि विद्यापति कहाँ के थे? कवि विद्यापति कहाँ के थे? तो उनासी नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी बिहार के थे। कवि विद्यापति कहाँ के थे? बिहार के थे। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पा रहे आप लोग क्या है, धमार किस ताल में लगा गाया जाता है? धमार किस ताल में गाया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, <coughs> धमार ताल में गाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला है, तानसेन किस दरबार के राजगायक थे? तानसेन किस दरबार के राजगायक थे? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? बी, राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, बी नंबर यानी अकबर, अकबर राइट आंसर हो जाएगा। <coughs> तो मैं बहुत दिनों से खांसी से परेशान हूँ, तो फिर से बयासी नंबर क्या करा है, कुचिपुड़ी नृत्य किस प्रदेश का प्रचलित नृत्य है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? सी नंबर राइट आंसर यानी आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला तिरानबे, तो तिरानबे यहाँ देना था, तिरासी देना था, तो कोई दिक्कत नहीं, मिस प्रिंट हो गया। ध्रुपद किस ताल में गाया जाता है? ध्रुपद किस ताल में गाया जाता है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर बी हो जाएगा, चौताल में गाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला कह, कह रहा है चौरासी नंबर, किस राग में पांचों कोमल स्वर लगाए जाते हैं? तो राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? चौरासी नंबर का सी नंबर राइट आंसर यानी भैरवी राइट आंसर भैरवी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देख पा रहे आप लोग, निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र लोक संस्कृति से जुड़ा है? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है? ए नंबर राइट आंसर यानी बांसुरी से जुड़ा है। क्वेश्चन नंबर छियासी, किस शताब्दी में रविंद्र संगीत की रचना हुई? रविंद्र संगीत की रचना हुई थी, इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? यानी बी राइट आंसर बी हो जाएगा अठारहवीं। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे है, देख पा रहे आप लोग, किस वर्ष स्वामी हरिदास का जन्म हुआ? किस वर्ष स्वामी हरिदास का जन्म हुआ? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? बी नंबर राइट आंसर यानी पंद्रह सौ बारह ईस्वी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे कह रहा है कि नाद किरके कितने प्रकार के होते हैं? नाद जो है कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें सी नंबर यानी दो प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, हिंदुस्तानी संगीत में कितनी श्रुतियां मानी जाती हैं? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है? सी नंबर यानी दो दो सॉरी बाईस श्रुतियां मानी जाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे नब्बे नंबर देखिए, कौन सा वाद तटवाद के अंतर्गत आता है? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? यानी नब्बे नंबर का राइट आंसर सी हो जाएगा यानी वीणा। क्वेश्चन नंबर इक्यानबे क्या कहता है कि पंडित ओंकारनाथ ठाकुर का जन्म किस राज्य में हुआ? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या है? डी यानी गुजरात में हुआ था। क्वेश्चन नंबर अगला बानबे नंबर का, निम्नलिखित में से कौन ध्रुपद गायक थे? ध्रुपद गायक कौन थे? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? बी नंबर राइट आंसर यानी तानसेन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे कह रहा, कह रहा है क्या, जिस राग में औरों एवं आरोह में पांच स्वर लगते हैं उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? तेरह नंबर नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी संपूर्ण संपूर्ण कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला कह रहा है कि संगीत का की चर्चा किस वेद में की गई है? संगीत का चर्चा किस वेद में की गई? तो चौरानवे नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी सामवेद में की गई है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है, तो इसका राइट आंसर की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? डी राइट आंसर डी यानी पंडवानी, पंडवानी नृत्य राइट आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर छियानबे स्क्रीन पे है क्या, रूपक ताल में कितनी मात्राएं होती है? रूपक ताल में कितनी मात्राएं होती है? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? यानी बी राइट आंसर हो जाएगा, बी। ठीक है, सात। अब क्वेश्चन नंबर अगला स्क्रीन पे देख पाएंगे आप लोग क्या कह रहे हैं, इनमें से किस राग में तीव्र माध्यम लगता है? तीव्र माध्यम किस राग में लगता है? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? संतानवे नंबर का right answer A, right answer A हो जाएगा, यानी केदार।
क्वेश्चन नंबर अंठानवे स्क्रीन पे है, देख पाएंगे आप लोग। किसी भी थाट में कितने स्वरों का होना अनिवार्य है? इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या जाएगा, बी नंबर राइट आंसर यानी सात, बी नंबर राइट आंसर बी सात हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानबे स्क्रीन पे है, देख पाएंगे आप लोग क्या करा है, इनमें से कौन संगीत तक जीवित है? तो राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, नहीं देख लेते हैं इसका राइट आंसर डी यानी भीमसेन जोशी, भीमसेन जोशी, पंडित भीमसेन जोशी। क्वेश्चन नंबर अगला, तो इसके बाद जो हम लोग जो है ख़त्म कर देंगे इस वीडियो को और अगला वीडियो यानी कल अपलोड किया जाएगा। किस राग में दोनों निषाद लगते हैं, किस राग में दोनों निषाद लगते हैं? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, एक सौ नंबर का बी नंबर राइट आंसर नहीं देश, देश में। तो आज का वीडियो कैसा लगा आपको, कैस, कौन सा मॉडल पेपर चाहिए कमेंट जरूर करें। तो आज का वीडियो इतना ही तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो पर।